आदाब दोस्तों, मैं हूं शहजाद आलम बर्नी, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो मुद्दा है पठान की पहले दिन की रिकॉर्ड तोड़ कमाई और दूसरी तरफ गोदी मीडिया और नफरती मीडियाओं के चिंटू सुरेश चौहाणके अभी भी पठान बायकॉट के कैंपेन पर लगे हुए हैं और ढूंढ ढूंढ करके ला रहे हैं ऐसे पॉइंट जिससे उनकी दुकान चलती रहे। हालांकि पठान का शोरूम चल रहा है, छोटी सी दुकान नहीं। पठान ने पहले ही दिन में कई सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले और पहले ही दिन में 50 करोड़ से ऊपर की कमाई कर डाली है। लेकिन उसके बावजूद ये चिंटू हैं कि मानने का नाम ही नहीं लेते हैं। सुरेश चौहाणके सुदर्शन न्यूज़ के एडिटर मालिक, उन्होंने बाकायदा एक ट्वीट किया और अपने कुछ लोग भेजे हैं पीवीआर के बाहर। हो सकता है कि तब शो चल रहा हो, उसके बीच में इन लोगों को भेजा गया हो कि पठान के लिए तो पीवीआर पर कोई भीड़ ही नहीं है। लेकिन पीवीआर का जो आधिकारिक डेटा आया है उसमें बताया गया है कि मात्र तीन बजे तक, यानी शुरुआत होते ही 10 करोड़ रुपए की कमाई पीवीआर में हो गई थी और रात आते आते 20 करोड़ का यह आंकड़ा पीवीआर ने पार कर दिया है। लेकिन दूसरी तरफ है कि सुरेश चौहाणके जैसे चिंटू अभी भी अपनी हार मानने को तैयार नहीं है। दरअसल सुरेश चौहाणके ने एक ट्वीट लिखा है, उस ट्वीट में एक वीडियो डाला है जिसमें उन्होंने अपने रिपोर्टर्स को, सो कॉल्ड रिपोर्टर्स को पीवीआर भेजा है कनॉट पैलेस पे और लिखा है, पठान गैंग बेनकाब। राजधानी दिल्ली के कनॉट पैलेस के पीवीआर में इंसान तो क्या सुअर तक दिखाई नहीं दे रहे हैं। लेकिन इन्हें शीशा दिखाना चाहिए था, इन्हें ज़रूर दिख जाते हो। लेकिन बहरहाल अब ये इनका एक दायित्व बन गया है कि इन्हें पठान का बायकॉट करना है। लेकिन सुरेश चौहाणके जैसे लोग अभी भी ढूंढने में लगे हुए हैं कि किसी तरह से पठान फ्लॉप हो जाए, लेकिन पठान फ्लॉप नहीं होने वाली है, चूंकि रिलीज से पहले की कमाई और पहले दिन की कमाई मिला करके पठान ने 300 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर डाला है। अब ऐसे में सुरेश चौहाणके आखिर कहां कहां से क्या-क्या ढूंढ करके लाएगा और अंधभक्तों को कैसे समझाएगा कि पठान फ्लॉप नहीं होने वाली है, ये सुपर डुपर हिट हो चुकी है। पहले दिन में 50 करोड़ से ऊपर की कमाई पठान ने कर डाली है। क्या करेंगे नफरती चिंटू, सवाल ये बनता है। आप लोग अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएंगे, जाकर के अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि जो लिंक्स दिए हुए हैं उन पर जाकर के आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।